है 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 जल्दी से लाज्ट क्लास को रिवाइस कर लो ताकि हम आज का टॉपिक बता सके अभी तक जो भी क्लासे हुआ है पार्टनर सिर्फ फंडामेंटल्स में उसमें हम लोग कंप्लेट कर चुके हैं प्रॉफिट लॉस अप्रॉपेशन से कॉंट पार्टनर्स कापिटल हम आपको बता रहे हैं तो याद कर उसमें बताया थी कि आजम आपको बतारएं तो हम आज मापको बता है तो आजम लोग सिखनी जा रहे हैं capital account maintain करना किस method से तो fixed method से there are two methods in partnership for maintaining partners capital account one is called fluctuating method already completed and next one is called fixed method जो आज का topic है तो चलो fixed method से हम लोग partners capital account कैसे maintain करते हैं यह हम आपको बता रहे हैं नहें बताना स रुखें ना नहीं बताएंगे की में लोगो था है नहीं बताना जारे मैं से किस कर द से capital account maintain करेंगे नहीं बताने जाते सब क्यों ने बताना चाते हैं आज उसे मानना चाहरे हैं तो अब장 Stories कि आपको को partnership में drawings का मतलब समझ ना पडेगार drawings का Classification समझना पड़ेगा यह एदि बिना drawings और ерм आता भी नाएनटे पर सेंट करें कृते आपसे .. जाएगा, knowledge uncomplete रह जाएगा, कैसे complete रहेगा हम तुमको proof करके भी बिताएगे, तो चलो, एधी fix method अच्छा से समझना, तो हम लोग को एक चीज़ समझना होगा, और वो है, drawings, और यहाँ पर partnership में, fundamentals में, there are two types of drawings, दो drawings हैं, एक drawings को हम लोग नाम देते हैं, drawings against capital, और जो दूसरा drawings है, उसका नाम है, drawings against profit, अब हमको एक चीज़ बताओ, यह जो drawings against capital और drawings against profit है, यदि इसको हम नहीं समझाते हैं, और fix method बता देते हैं, तो लिख लो एकदम वहाँ पर अपना copy में, कि हम तुमको fix method नाच्छा से सम 90% 95% की समझा पा रहे हैं, पुरा 100% अच्छा से समझा ही नहीं सकते हैं, क्योंकि fix method भी तुमको यहाँ पर, यदि fix method समझना, partners capital जो है, वो fix method से कैसे maintain करते हैं, उसके लिए जरूरी है, यह दोनों drawings समझना, drawings against capital और drawings against profit, यह दोनों drawings जब तक आप नहीं समझते हैं, तब तक आप fix method अच्छा सरनी समसर, और विस्वास लकू, जो बोल रहे हैं, तम 100% सही, तो चलो हम लोग जो आज का main topic है, आज का actual topic है, that is, two drawings, in partnership, there are two types of drawings, drawings against capital, drawings against capital, and drawings against profit, drawings against capital, और, जो दूसरा drawings है, उसका नाम दिगने यहाँ पर, drawings against, profit, यह दोनों drawings का मतलब पहले हम लोग सीखेंगे, पूरा अडिक्टिव वाइज इसमें discussions करे जाने हैं, सबसे पहले meaning हम समझाने दाने, what is the meaning of drawings against capital, and what is the meaning of drawings against profit, इसको समझना चाता है कि दोनों का मतलब क्या है सर, दोनों differences क्या है इसके बीच में, तो हम तुम लोग से जरूर बोलेंगे, एक काम करना, तुलों का जो दोस्त है, जो जो, याद है, बतायते हैं, चल उसको लेकर आते हैं, जल्दे इस है, तो यह दे तुम यहाँ पर देखो, थोड़ा सर, तो मालों कि दो पार्टनर है, दो पार्टनर है, ए और बी पार्टनर है, दो पार्टनर है, ए और बी है, यहाँ पर हम जो एक्जाम्पल तुम लोगों लिए थे, 12C का स्टुडेंट में, एक लिए थे, अमन का और एक लिए थे, सूजल का, तो यह देखो, थोड़ा सा यह यह हो गिया अमन और यह वो गया सूजल। जैसा तो लोगो मालूम है कि दो फटा यह थोड़ा ओड़ा दिख रहा है तो यह अमन है फ़टा सा अगल्दी जरी अरे सोजल जो पतला दुबलाए तो लोगो मालूम है, क्लास में यह बतब दुबला है ठीक है? सो और इसका business यहां देखे यहां पर इसका एक business बना दे रहे हैं नहीं जी अरे ऐसी बताते हैं ना partnership में हाजी ऐसी बता रहे हैं तो सुने आपर यह जो अमन और सूजल हैं यह दोनों partners हैं और यह उसका business है as per separate entity concept को अनुसर है is that clear अब वो कहा रहा है यह अमन और सूजल that's a sunat हम इसका मतलब बता रहे हैं drawings against capital का मतलब और drawings against profit का meaning आपको बता रहे हैं यह अमन और सूजल suppose कर वो business से start किया था कितना कितना capital introduce करके business से start किया था suppose करो अमन जो है वो two lakhs rupees invest करके business से start किया था और सूजल one lakhs rupees invest करके वो क्या किया था business से start किया था टेक है यहां तो clear है हां सर यहां तो clear है पहला हम लोग मतलब समझेंगे drawings against capital का मतलब और देखिये क्या है यह अमन और सूजल यह मान लोग कि लोग business से start किया था July months में July 1st को और July 1st को दोनों partners क्या करता अपना personal use के लिए drawings का मतलब होता है owner अपना personal use के लिए विजनस से जो cash और goods withdraw करता है यहां तो cash का मतलब रहेगा that is called drawings तो July 1st को यह दोनों क्या कर रहा है जितना भी capital introduced किया था यह 2 lakhs और 1 lakhs यह अमन क्या कर रहा उसमें से अमन क्या कर रहा उसमें से मालो कि उस 2 lakhs रुपेज में से यह 50,000 amount withdraw कर लिया यह 50,000 पैसा निकाल लिया capital से सूजल क्या कर रहा जो 40,000 है उसमें से वो क्या कर रहा उस 40,000 जो लगा था उसमें से यह 1 lakhs जो लगा था उसमें से यह 40,000 मालो कि क्या कर रहा यह पैसा withdraw कर लिया यहां यह जो drawings है लिया, this is called drawings against capital जो पैसा और लोग इपितल जो लगा रहा उस capital से पैसा निकालना बारे साइंस यह जो लो गालो हुआ, this one yes sir ना कम दिए को अर्योंTom and what is next drawing my dear this is drawings against profit points against profit सुन्हां आ पर यह अमन और सुज़ल जो बिजनस का profit होगा उस से जो योग पैसा विड्रॉघ कर लेगा अमन उस है जो पैसा अमन और सुज़ल विड्रॉघ करेगा यो प्राफिट होने वाला है उस profit से जो पैसा ये लोग विड्रॉ करेगा अपना personal use के लिए that is called drawings against profit clear है मेरा माना नहीं सर्क profit यहाँ पर जो वर्ट सम प्रॉफित यूज करें अब प्रॉफित मत ही यूज करना हिंदी में एक बात बोलते हैं जो होने वाला profit है उसमें से पैसा निकालना जो होने वाला profit है उसमें से पैसा निकालना that is expected profit profit का भी वर्ट से नहीं यूज करना है जैसे मानलो के हम बोल देते हैं यहाँ पर कि जो इलो का profit था वो profit मानलो की इलो का profit मानलो की वह उसमीं मानलो प्रॉफिट है तो यह profit में से अमन और सुजल कहकर रहा प्रॉफिट इस एक लाख प्रमें से जो पैसा विड्रॉख करेगा इसको हम लों कहेंगे drawing sentence capital sorry drawing sentence profit गलत क्योंकि profit जो होगा वो तो साल के end में होगा यहां पर profit मत बुलेगा drawings against जो profit इसमें profit ने बुलेगा expected profit जो profit होने वाला है A और B को यह अमन और सुजल को जो profit होने वाला है उसमें से जो expected profit है उसमें से जो पैसा विड्रॉख करना that is called drawings against profit for example हम यहां बता रहें suppose कर कि यह दोनों क्या कर रहा अमन और सुजल October months में जहां सुनना October months में यह लोग क्या कर रहा है एक और drawing कर रहा है यह लोग को लग रहा है भाहिया हम लोग October months हो गया November December October November December तीन मेहना के बाद हम लोग को तो साल के end में profit होगा जितना भी profit होगा अभी लोग को ने वालूं है लेकिन उसमें से क्या कर रहा है यह अमन और सुजल जितना की expected profit है उसमें से अमन मालों drawing कर लिया है सपोस करो अमन drawing कर लिया 20,000 रुपेस और सुजल drawing कर लिया 10,000 रुपेस और यह जो date है यह दोनों का date है October 1st October 1st profit हो लोगों मालूं नहीं है ठीक इतना profit होगा profit होगा लेकिन लोगों को लग रहा है हरसा तो profit हो रहा और हम लोग profit में से क्या करेंगे जब profit होगा तो इसमें से हम लोग क्या करेंगे 20,000 रुपेस और 10,000 पर निकालेंगे Aspected जो profit होने वाला है उस profit में से पैसा निकालना That is called drawings against profit profit word मत use करना यदि हम तुम लोग से कभी भी question किये drawings against profit का मत बता हूं तो बोलना सर, Aspected profit में से हम लोग जो ड्राइंग करते हैं That is called drawings profit word use किया एक जापर लगा देगा गलत है क्या वर्षी उस करेगा ताम को लिसे निया आपर बात मेरा सुन क्या वर्षी उस करेगा Aspected profit profit बोला तो फिल्म मिल जाएगा समझाएके ने So this is the meaning of first meaning of drawings against profit and drawings against capital यह तो meaning हुआ Now come to the journal entrance अब हम तो बताने जारहे हैं जर्वलेंट्री बताएंगे यह जो drawings है drawings against capital इसके लिए क्या journal entering आपर यह पास करेगे और यह drawings against profit है इसके लिए हम लोग क्या journal entry पास करेगे ठेक है So यहाँ पर यहाँ पर यहाँ अभाड जगह है मेरे पास यहाँ पर हम journal entry तुम लोगो दोनोंका journal entry बताते हैं जहां से देखना और समझना अच्छा एक चीज़ बता यह अमन और सोजल जो दो लाख पर लगाया था और एक लाख पर लगाया था इसके लिए क्या एंट्री पास हुआ अब अरे यह स्टार्टिब बिजनेस विद क्या आस पहले बतायते अरे यह दोनों जो पैसा लगाया ह होगा तो एंट्री पास किया गया होगा यहां पर जनल एंट्री जो पास होगा वह वह होगा यह कैस या बैंक आकाउन डपेट थ्रिलाक्स रुपिस कैस आया था यह एंट्री ड्रॉइंस से नहीं बता रहे यह दोनों जो अमन और सोजल जो कैपिल लगाया उसके लेंट्र प्रिपास कर रहे है और दूसरा हम लोग यहां पर किया होंगे एसेट टू अमन्स कैपिटल नहीं टूलैक्स तुपिस और यहां लिखे होंगे टू सुजल्स कैपिटल बता ना यही ना जरी हां तो यह तू हो गया स्टार्ट बिजनस विद कैस यह दोनों जितना पैसा ल यहां पर जब यह दोनों पैसा लाया था तो इसके पास क्या था एक तो कैसा आया था कैसा इंक्रीज करके एसका है नहीं पैसा किसका है अमन का है तो आगे चलकर बिजनस को क्या करना हो इसको रिटर्न करना होगा तो इसके लिए क्या है यह बिजनस के लिए अमन क्या है ल तो इसके लिख देते हैं ओन्स capital फिर बता हुढ यहां पर किसका है यह business का नहीं किसका है social का है तो यह business को social के पर्टी कितना लबिटिष है तो 1 lakhs और एक कैसा लेटिष है internal और internal लेटिष के लिए वर्डीष की डबल बल बल जदे से capital तो इसके हम लोग पास करते हैं, अब थोड़ा सा ब्रें इस्तमाल करना अब यह दो जितना उसको पैसा दिया डिया काप्टल लगाया है, उसमें से जब ही लोग विड्ड्रॉख कर लेगा, टुन कर लेका, पैस के लिग विड्रॉख कर लेगा, कैस्व विड्रॉख कर रहा यह बिजनेस के पास total cash कितना था तो 3,00,000 उसमें से जब यह 50,000 निकाले रहा सूजल 40,000 निकाले रहा क्या decrease कर रहा है इस business के पास cash balance होगा वो reduce कर जाएगा और जो cash balance reduce होगा तो आप सब को मालूम है तो कि यहां पर इसके लिए जाने interest आप सब को मालूम है कि cash मारे लिए assets है और asset decrease करता हम create करते हैं ऐसे हम इसको create करते हैं दूसरा यह बता दो यह business अमन को पहले कितना अमन को कितना पैसा return करने का responsibility था पहले अब यह business बोलेगा इसको अमन को सुनो दो लाग पर लागा था ना उसमें से तू 50,000 पर निकल ले दिया बाब हम तुम को जो आप पैसा return करेंगे दो लाग पर return नहीं करेंगे 50,000 पर काट लेंगे हम तुम को return करेंगे 1,50,000 पर यह बता इसका क्या decrease कर रहा है business का क्या decrease कर रहा है Labritus, internal labritus और internal labritus के लिए words के यूज करते है capital मतलब किसका capital decrease कर गया यह अमन्स का capital है यह यह capital 50,000 से decrease कर गया दूसरा business को सुजल को पहले कितना पैसा देना था मतलब business को सुजल को किता पैसे return करना था capital को पैसे 1,00,000 पैम लेकिन जब सुजल उस 1,00,000 पैम में इससे 40,000 पै निकाल लेगा तो यह business उसको बोलेगा दो बसुजल तुम हम को एक लाग पैसा देना उसमें इससे 40,000 निकाल लेगा और आपको मालूम है capital reduce करता है? debit करता है दो capital reduce होरा अमन का capital reduce होरा? सुजल का capital reduce होरा दो rules of capital is capital reduce that should be debit नहीं तो यहां प्रेंट भी पास कर दिंगे हमें ऐसे अमन्स capital account debit के ताम ओंजन दिस मता? 50,000 और सुजल कापिटल एक अंडर बेट असे 40,000 इसे तार जोर्नल एंट्री इस फोर drawings against capital यह जो एंट्री है इसको खते है हम लोग drawings against capital और यह वाना जो एंट्री है इससे एक चीज़ देंद नहीं एंट्री का पास करेंगे जिस ट्रेट को drawing हो रहा उस ट्रेट को पास करेंगे में तब July 1st को और एक चीज़ देखो यह जो एंट्री है यह जो drawing का एंट्री है जिस दिन होगा उसी दिन आपका capital को reduce कर देगा आपका capital reduce हो जाए तुलेक्स capital create capital debit 50,000 उसी दिन capital reduce कर जाए चुले यह तो बात में डिसकस करेंगे अब आज अब जनल इंट्रेटर्स का drawings against profit के लिए journal interest क्या यह लोग यह जो drawing है और से drawing हो रहा और नहीं expected profits और expected profit अभी नहीं होना profit actual में तो मांग चलेगा December 31st यह लोग सोच रहा है कि हम लोग को December 31st को इतना profit होगा उस profit से लिए drawing कर रहा है और यह जो यहाँ पर है यह जो drawings है कितना-कितना drawings है drawings against profit है वो 20,000 और 10,000 यह जो drawing से इस का drawing से धान रहा यह जो drawings है यह capital से drawing क्हujemy हो रहा है यह जो एसफेटेग profit से drawing हो रहा है तो इस drawing से अमन और सोजल का capital reduce नहीं करने भाँ उस rate को October 1st को capital से फैसे ने ही निकाल रहा यह expected profits से निकाल रहा तो ऐसा ड्रोइंग से कैपिटल अमन और सुजल का कैपिटल रिडियोस नहीं करेगा टेक लेकिन ये अमन और सुजल निकाल का रहा मिच्चर विस्केट रसमलाई नहीं यहाँ पर गो लोग कैस निकाल का तो डेफिनिटली कितना कैस निकाला 20,000 और 10,000 इसका मतलब ये है कि डेफिरिटली इस जर्नल इंट्री में भी कैस बालेंस रिडियोस कर जाएगा टू कैस और एमन और हम लोग लिख देंगा ऐसे 20,000 प्रस 10,000 तो 30,000 कोई दिक्काथ है जो जल्दी से बता दरो नहीं नहीं अरे ये ड्राइंस का मतलब हम क्या बोले है ड्राइंस अगेंस प्रॉफिट और ये ड्राइंस अगेंस से जी प्रॉफिट है इसका मतलब कैपिटल से तो नहीं हो रहा और जब कैपिटल से नहीं हो रहा तो यहां कैपिटल रिडूस करने का बात नहीं आता है और यहां जो जनले इंट्री पास करेंगे देखो आमन्स ड्रॉइंस एकॉंट डबेट ट्वंटी थाउसंट फिर सुजल ड्रॉइंस एकॉंट डबेट 10 थाउसंट और यह जो एंट्री पास करें हम लोग अप्टूबर फॉस्ट यह इंट्री हम लोग पास करें अक्टूबर फॉस्ट को यह चर्नल एंट्री हम लोग पास कर देते हैं इस एकॉंट यहां तर बात समझ आरा जो हम बोर रहे हैं हां सर समझ आई है तो अब अब एक बात सम्झो हम जो बताना चाहरे हैं ऐसा ड्राइंस जिस दिन होगा उससी दिन आमान और सुजर का कैपिटल रिडिस कर जाएं तो यह कैपिटल यह चाहरे हैं लेकिन ऐसा जो ड्राइंस होगा दिमांग बठा जो बोर रहे हैं ड्राइंस अगेंस प्रॉफिट से कैपिटल रिडिस उससी देट को नहीं करता है फिर से मेरा बात सुरू जो हम समझाना चाहरे हैं हम समझाना यह चाहरे हैं कि यह ऐसा ड्राइंस होगा ड्राइंस अगेंस प्रॉफिटल उससे दिन कैपिटल रिडिस करता है इसका इपैक कभी नहीं करता है जो क्या इस vintage capital कभी भी reduce नहीं करता है मेरा मननहां इस ड्राइं से मेट इस सब्स अटान चुक्छ शोता है साल के एंद में छहिंज सुरह साल के एंडे में यह चुए पात्स को न इमाग बहा का सुन्या आपर कि दिसम्बर 31 जब होगा दिसम्बर 31 ओ स्टेट को यहां पर्फवास से इसको क्लीन करते है पहले रुख जब हम क्लीन कर दें तुम्हों को याद इतना कितना खाप पर लगाया गया था रिटना ट्रोइंस हो है चलो जल्दी से रिमाइन कर लोंग तुम्हों को क्या मतारेती हैं हम बता रहेती है येक्ष ओड्रवाइंस है इस द्रैडवाइंस से जिसतें द्रैवांद वो ऑसी शुजल का यह जो ड्राइंग्स है, शाल केँंड में यह जो एंट्री है, यह जो ड्राइंग्स यह जो अमन और सुजल का ड्राइंग्स हैं, इसको साल के एंड में Capital economic transfer करके सम 9 को close केना होता है मालू है या निमालू है तुम लोग देख लेका है कि पहले शेपि लोग क्लोज करें यह इन दोनों क्तरू पर्टनर्स Capital कीледविट काई 11 class में जाओ, जिदी बात नहीं समझा रहा तो 11 class में जाओ, हम लोग entry pass करते थे 11 class में, what, drawings took as, याद है, और याद कुर तो मेरा student है, फिर हम तुम लोग को बताये थे, कि साल के end में, जो finally कौन तुम लोग बनाता था, तो balance sheet में लिखता था capital, वहां से teacher याँ हम लोग बताये के लिखते थे drawings, list drawings लिखने के लिए बोले थे न, याद कर उसके लिए हम बोले थे, कि वहां पर balance sheet में जो capital और list drawing करते हैं, हवां में ही होता है, entry pass करना होता है, और उसके लिए entry pass की होंगे हम लोग, वहां पर drawings के लिए entry pass हुआ होगा, what, बता सकता है, वहां पर हम लोग entry pass की होंगे, क्या, नहीं, देख के आपर बता रहे हैं, जब drawings की होंगे 11 class में हम लोग करते थे, तो entry pass करते थे drawings account debit to cash, यह entry हम बता है, फिर याद को रहा हम बता है कि यह drawings account इसको साल के एंड में हम लोग close करते थे, final account लिए लिए class कर, final account याद कर लिए class करते, कहा transfer करके close करते थे, capital account में, तो यह जो इसको close करना था, यह debit था, इसको close करने के इतना बहुता, क्रेट करेंगे और कहा transfer करके close करते थे, capital account में, तो entry होता था, capital account debit to drawings, मेरा student समय तुम लोग, और तुम लोग को याद आएगा कि हासर यह बात आप लिए class में सम और यह जो entry pass हो रहा, इसी से तुमारा, यह जो entry pass हो रहा, इसी से balance इपनों तुमनों लिखता था, capital अलेस करते थे, drawings, इस entry के helps होता, हाँ, हवामे, less नहीं करते है, balance, capital से drawings, यह entry pass करते थे, और यह नेट इट इटिशक इसका entry का निकालो, drawings एक बार debit, एक बार drawings, credit, तो nat effect ब तुम लोग याद होगा, हम तुम मेरा student है, तो एक बात तुमको याद होगा, के लोगों को बुले थे, कि जब हम लोग सब बताते हैं कि drawings to cash, drawings to cash, drawings to cash, अरे लोगं क्लास में हम बताया थे, तुम लोगो, drawings हो रहा ना, captive to cash लिखना चाहिए, कैसे गलत हो जाएंगे? जो ड्रॉइंज हो रहा है और दिखो नहीं है यहांपर अब तुम प्रूफ हो रहा है कि हम लोग जब ड्रॉइंज करते यह एंट यह पास करते हैं रिजन बताया थे क्लास में और या तो रहे एक foreign writer का books में reason क्या लिखा हुआ था इसका, क्यों हम लोग capital to cash में लिखते हैं, क्यों drawings to cash लिखते हैं, रिजन तुम लोग और school में class में वजो foreign writer का books था, उस books में हम आपनों को दिखाया थे, बताया थे, छोड़ा वोग discussion जरने का time variance, तो यदि हम लोग देख रहें कि 11 class में भी drawings का दो entry pass होता है, drawings to cash और capital to drawings, तो उसे तरह से यह जो drawings हुआ है, यह drawings का entry pass होगा, और फिर last में, यह दोनों drawings को, दोनों partners का capital में transfer करके close करते हैं, तो जब close करेंगे, तो यह दोनों debit है, इतना amount से credit करतो, और कहा transfer करके close करना है, अमन्स और सुजल की capital में, तो अमन और सुजल का capital इससे reduce कर जाएगा, तो ऐसे हम लोग लिखेंगे, अमन्स capital account debit, सुजल's capital account debit, तो, जल्दी से बता, इन दोनों को close करना है, इस two accounts are debit, you have to close this account, so what should be done, so this account should be closed, debit, क्या करते है, create कर देशको, ऐसे लिकना, तो अमन्स drawings, लो नहीं आपर है, तो सुजल's drawings, और कितना कितना amount हो जाएगा, देखो यह amount या लिका हुआ है, 20,000, 10,000, 20,000, 10,000, जासे यह दो एंट्री का net effect निकाला, जो क्या होँआ, capital to cash, यह यहाँ पर जो दो एंट्री है, इसका भी net effect निकाला, यह जो दो एंट्री इसका भी net effect निकाला, अमन्स drawing's debit, अमन्स drawing's credit, close, सुजल's drawing's debit, सुजल's drawing's credit, close, what are the net effect of these two interests, again, again, यहाँ देख, यहाँ देख, अमन्स capital, सुजल's capital to cash, यहाँ देखो, अमन्स capital, सुजल's capital to cash, हाँ यहाँ यहाँ, इसका मतब हम क्या बोलेता हैं तुम लोगो, यह जो drawing's है, जिस दिन होगा, उस दिन यह capital को reduce नहीं करेगा, लेकिन अंत में फिर यह December 31st को, यह भी drawings capital को reduce करता है, clear है या नहीं clear है, is that clear, yes, now, इसके बाद दूसरा बात, partners जो capital हम लोग maintain करेंगे, जो partners capital maintain करेंगे, उसमें दोनों drawings को कहां लिखते हैं, और क्या लिखते हैं, इस पर आजो, तो यदि तुम लोग यहाँ पर समझना चाहों, तो यदि मालों हम partners capital का यह laser बना रहे है, partners capital का laser बना रहे है, यह हो गया अमन्स का capital और यह हो गया सुजल्स का capital, और यह हो गया अमन्स का capital और यह हो गया सुजल्स का capital का column, ओकें, यह partners capital account है, fluctuating methods, fluctuating methods, fixed method नहीं, हम बोल दिया है, fixed method तो तभी आप अच्छा से समझ सकते हैं, जब आपको यह दोनों ट्राइंग मालम होगा, यह दोनों ट्राइंग के बंद्ले बीना जाने होगे, knowledge is uncompleted है, यह दोखो, यह जो ट्राइंग से, यह partners capital में इसके लिए words हम लोग यूज करते हैं, two cash, two cash, ऐसा जो ट्राइंग होगा, तो जब भी हम लोग capital account maintain करेंगे, तो वो partners capital के debit side जाएगा और वहाँ पर लिखेंगा हम लोग two cash, लेकिन यह जो drawings होगा, यह drawings हम मानते हैं कि innate effect तो वही हो जाएगा, अवन्स capital कान डेविट सुजल capital to cash, तो क्या यहां पर फिर two cash लिखना चाहिए, यदि यहां पर फिर से two cash लिख लिख देगे, तो आप कैसे difference लिख करेंगे, which one is drawings against capital and which one is strength against profit, तो सुनें आपर, partners capital में, यह जो drawings है, यह video inside आएगा, लेकिन इसके लिए cash words नहीं use करते हैं, इसके लिए words यूज किया जाता है accounting में, यह सई सुन रहा है drawings, तो यहां पर एक बात सुन, मेरा बात सुन देबावो, partners capital account में, cash लिखा हो है, drawings against capital S है, partners capital में drawings लिखा हुआ है, अब बता कौन सा drawing है, सर सर यह तो drawings against profit है, दिमार कर धकन खुलाब, यस, यह ज़िए सह, समझा, यस, तो देखो यह तो हम लोग समझ गया, अब आज आ रहे हैं एक बात पर और वो जो बात है वो है तुम्हारा, interest on capital का calculation और interest on drawing का calculation जान से सुना मेरा बात, interest on capital का calculations और interest on drawing का calculations यह दोनों topic fundamental में अलग अलग हम लोग को detail wise discussion करना है, जैसे कि हम लोग यहां पर profit and loss, प्रफिशन और partners capital का रहे हैं विसके तरह साथ से टॉपिक, interest on drawings complete करेंगे, बहुत सारा case है, साथ साथ केस है, वो बताइने total, फिर interest on capital है उसको भी complete करेंगे, तो interest on drawings और interest on capital जोता हम लोग को क्या करना होता है, calculate करना होता है, और एक बात सुन लो यहां पर, हम आ रहे हैं सबसे पहले interest on capital के लिए, interest on capital के लिए, लिग भी दे रहे हैं, लिग भी दे रहे हैं, calculations of interest on capital, ध्यान से सुन और एक और बात बता रहे हैं, यदि तुम लोगों को drawings against capital और drawings against profit मालूम ही नहीं है और अभी तक तुम fundamentals complete कर दिया है, तो कैसे complete क्या आँगो नहीं सब्सक्राइब, interest on drawings और interest on capital, यह भी दो topic, सिर्फ fix method नहीं चे, interest on capital और interest on drawings के आप सही तरह से तभी calculate कर सकते हैं, जब यह दोनो drawings का मतला मालूम हो, अदर्वाज आपका नहीं interest on capital का मांट सही निकलेगा, नहीं interest on drawings का मांट सही निकलेगा, नहीं आप fix method से capital content अच्छा समेंट निकर सकते हैं, यह समझ भी सकते हैं, सर क्या बात बोल रहे हैं, सही बात बोल रहे हैं, जो यह को proof कर पूरता हैं, एक बात समझ लो, यह तुम कान पूर कर सुन, interest on capital calculate करते हैं, जानसे सुन, interest on capital calculate करते हैं, इस तरह का drawings, drawings against capital, should be considered, यानि interest on capital ही दिया हम लोगो calculate करना है, तो drawings against capital है, यह drawings against capital है ऐसा drawing है, तो उसको ध्यान रखना उसको देखना तब जाकर तुम्हारा interest on capital का मांट सही निकलेगा, और दूसरा बात है, यह एक इस प्रफिट को देखना भी नहीं इस देखना भी नहीं है, देखना भी नहीं इस drawings को, drawings against profit को देखना भी नहीं है, क्या हम बात पुल रहे हैं? रिपीट करते हैं, interest on capital जब calculate करेगा, तो यह drawings, these type of drawings are considered at the time of calculation of interest on capital, but at the time of calculation of interest on capital, this drawings, drawings against profit that should not be considered. Clear है? Yes, clear. अभी एक जामपल लेके समझा ले. दूसरा बात आजाओ. और वो हैं, interest on drawings. या इसके साथ हम जोड़ देने हैं, calculations of interest on drawings. Calculations of interest on drawings. सुने मेरा बात. जैसा कि हम लोग अभी सिखें, interest on capital calculate करना तो सिफ ये drawings का हम लोग कंस्ड़र्ट. ये वाला drawings को हम लोग को consider नहीं करना है. interest on capital calculate करना है. और दूसरा बात. जब interest on drawings calculate करना है ना, और एक बात बुलें, drawings का जो मतलग नहीं आपर नर्मली, वो drawings का मतलब drawings against profit होता है. drawings against capital नहीं होता है. अब वोड सालेंट, drawings, only drawings. जब सालेंट होता है. तो इंट्रेस्ट on drawings calculate करते है समय. क्योंकि drawings का मतलब ये ही drawings नहीं होता है. ये drawings नहीं इसको यदि दूसरा नाम दिना चाहेंगे आप, ये जो drawings नहीं है इसको दूसरा नाम दिना चाहेंगे आप, तो इसको तो मेरे लेंग्विज कन साल कहना चाहें, इसको करते हैं हमडू, withdrawal of capital. तो आसी दिमाग में रखना है ये जो drawings सा इसको हमडू कहना नाम दिना है, withdrawal of capital और ये जो drawing है drawings नहीं इस profit that is drawings. इंट्रेस्ट on drawings calculate करते है समय, इंट्रेस्ट on drawings calculate करते है समय, सिफ और सिफ ये drawings considered होगा, और इंट्रेस्ट on drawings calculate करते है समय. इस drawings को देखना भीणभी associations, देखेए हगे ने इसका डरपार, पहतरा इसका नहीं देखेगा. समझा? मतलब वात कहने का मतलब इंट्रेस्ट on drawingsMay Cup calculate करना है? तो ये सतरका drawings पर ही इंट इंट्रेस्ट on drawings calculate होगा. सिर्फ क्ष ऑल्ग करता समय यह व्या जो जो ज्याद्राइंस को आपको ध्यान में धीने देना है सर नहीं समझाय सर और अच्छा से समझाय नोगलुत सब्सक्राइब करते हैं हम इसमें समझाना चाहते पहले इस point को किसमें क्या बोली थी jih Calculation of interest on capital में कि interest on capital पल काल्कुलेटि करता समय यह वादा द्रोईंस को कंसीडर्ड नहीं करना है इसक कैसा ड्राइंस मुझां सब्सक्राइब्छ के खरन गानेद तो जैसा मैं तुमनों देख रहा है कि यह दोनों कंटल इन्टोब्डवूस्ट किया था यह दोनों capital लगाया था यह 2,00,000 रपिय लगाया था January 1st को और यह 1,00,000 रपिय लगाया था और उसके बाद क्या किया था पुसके बाद हुआ था कि अमन क्या किया था drawings किया था ठीक है हम बुल गयांगो तो बता देना WORK 580,000 drawings किया था drawings against capital और यह जो ट्राइंग्स कहा था ना, वो फ्रzeugत था किया था और उसका जो डीट वो जुलाई 1st ठेक और एक और द्राइंग्स हुआ था वो उसका नाम था द्राइंग्स अगैस्ट प्लोकरेट और और हमस्ते काम में एपरस्थ तुम्हों को calculate करना संधार है, यहाँ देखे, यहाँ देखना, जैसे कि year स्टार्ट हुआ है, तो जनवरी, फरवरी, कितना कौन-कौन सा मन्त होता है, March, April, Mai, June, July, August, September, October, November, and December, यह कंप्रीट हुग कैसी ओन यह है जन्वरी, फर्वरी, मार्च, अप्रैल, माई, जून, जुलाई, अगस्ट, सक्टमबर, अक्टूबर, नॉम्बर, डिसम्बर अब एच्कि धाराद देखे तक कि जो आमन है यह अमन कैपिटल कभ लगाया था, जून्वरी फर्स्ट को, कितना कापिटल लगाया था, 2 लाक्स लूपिस तो ये 2 lakhs रुपिस में चिंजिस का बारा तो ये 2 lakhs रुपिस में चिंजिस का बुड़ा July 1st को तो ये 2 lakhs रुपिस जन्वरी में रहा ये 2 lakhs रुपिस फर्वरी में रहा ये 2 lakhs रुपिस मार्च में रहा ये 2 lakhs रुपिस अप्रेल में रहा यह 2 lakhs रुपीज माई में भी रहा, जून में भी रहा, अब यहां देख यह year important है, जुलाई में 2 lakhs रुपीज मौर्णि में इसका capital था, जुलाई 1st को 2 lakhs रुपीज इसका capital था, लेकिन इस डेट को यह decision ले रहा aim, that is अमन, कि भाया आज हम क्या करेंगे, आज हम अपना capital तो बताएं 50,000 पर इस डेट को capital निकाल लेगा, तो इसका capital रिडियूस करेगा कि निकरेगा, कि हम बोले हैं, drawings against capital, इस तरह का capital उसी डेट को capital को रिडियूस कर रहा है, तो इसका मतलब उस डेट से जो capital हो जाएगा, हो जाएगा 1,50,000 पर, ठेक, तो 1,50,000 पर, जुलाई drawings हो रहा, कब October 1st को, 1,50,000 पर इसका capital था, October 1st, morning में सुबर सुबर, इस डेट कोई क्या कर रहा, एक और drawing कर रहा, या देख, October 1st को 20,000 पर, क्या हम बोले हैं, इस तरह जो drawings हो रहा, इस से उस डिन capital reduce नहीं करेगा, और दूसरा, interest on capital calculate करता समय, इस drawings को, तुमको considered भी नहीं करना है, मतलब मत रख, इस drawings से, इस drawings से capital reduce नहीं करेगा, और इस drawings को, हम लोग interest on capital calculate करता समय, नहीं consider करेगे, मतलब, October में भी 1,50,000 पर रहा, November में भी 1,50,000 पर और December में भी रहा, अब बात आता है, कि interest on capital कितना होगा मनका, तो और ये 1,50,000 पर कितना भी तक रहा, तो सर 6 मनक रहा, calculator मेरा कहां पर है, तो देख रहा है यापर, यदि तुमनों interest calculate करेगा, कितना होगा, अमन का, तो 2,00,000 जो भी rate of interest होगा, ठीक है, जो भी rate of interest होगा, माने 10%, कितना मन्स का interest, तो 6 मनक रहा, दूसरा ये जो 1,50,000 पर पर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, हमको एक नट दिखना पड़ेगा, वो 51,00,000 लग दिख रहा है कि नहीं जी नहीं दिख रहा है, ठीक है, यहाँ यहाँ पर हम कालपुरेट कर दे रहा है, यहाँ पर कालपुरेट कर दे रहा है, हम यहाँ पर कालपुरेट कर दे रहा है यह कितना दिन तक नहीं तो यह चोशं मंत ले रहा है दोनों ठा अल्ड़यरयर simpl за क्वैज्टकर करें यह बढ़ाईगा आम का है इंट्रस्टन divert मटरोड हम पासराइन का लेल कंवाय करें 맞는 लिएंहिड करते हैं इंटू 6 divided by 12 इरभावदे क्या पर दस सजार पर अब इसका खरप्रिट कर ले ना एक लाग पचास सजार इंटू 10 divided by 100 इंटू 6 divided by 12 यहों ताइ 7500 अब इसका टोटल ही दिये हम लोग कर देगे तो 17500 70500 वाट क्या हम बोले थे इंट्रेस्ट और क्यापिटल करते हैं इस द्राइंस को जब से द्राइंस अगेंस कापिटल जो इसको ऐसकों स्वाइड करना, लेकिन इंट्रेश्ट अनकैपूल जब कल्कूरेट करना होगा और ऐसा ढूइंस है असचोड नॉट बी चांसिद, यहीं रिस्वाइड काम सुजल क्लिक कर एगा, कर सकता है का अलcesसु क यह दिखिये कुट हम लोग समधाते हैं हुआ अब एक लास्टकवाइन आघा है इंटरेस्ट अधराइण संया हां पर क्या हम बुलें लेंगे हो सिर्ट बियंक्स और सब्सक्राइच के लिए और हुश्राइच के लिए वरे-बाइचि शोबता है अर यह रूए के लिएक सब के लिए का लिए ज्लाइंट केふा यह की तुरुक्त तो देखे आपर, यदि इंट्रस्ट नो ड्राइंस से दे दिखा जाए, तो दोनों पार्टनर्स में एक का समझा देरा, दुसरे का तो निका देना, किस देट को अमन ड्राइंग कर रहा है, अक्टूबर 1st को, तो अक्टूबर 1st से साल का एंड जो मंस होगा, दिसंबर होग इसको सिंप्ली इसका ड्रोइंग्स हो है, 20,000, अमन का इदी इंटरेस्ट रोइंग्स का अपूरिट करते हैं, तो 20,000, 10 by 100 ले ले लेते हैं, और 3 by 12, इसको solve करके लेखते हैं, नहीं करते हैं, तो इसका अमान का परसेंटेशन करते हैं, इन्टी कगर्डेज करते हैं, यह सक जरा है, यह हो गया, इंटरेस्ट रोइंग्स, और एक बात सुन, इंटरेस्ट रोइंग्स काप्तिल को देखे भी नहीं, यहांत बात कलियर है, हा या ना बोल, बोलो नर्वावौ, हां समजाया निया है, यह हूँ है यह हुआ और और कुछ नहीं इस टॉपिक में जितना सारा बात था हम सब बता दिए हम सब है हाँ सब तो बता दिए लेकिन एक कुछ लॉजिक चीज थी को छोड रहे हैं तो लोग सोच ना क्या Là लोजिक सोड़ी सापता दी तो बुए बुख्स को प्रट के दिख लेना इससे ज़्यादा कुछ में लिखा हूआ है कहीं पर पर कोई टीचर्स पढ़ लेना है इतना जो अम बता रहे है बस इतना ही लिखा हूआ है लेकिन यहाँ पर रीजन इसके साथ दो रीजन है दो के पाद जब अस्कुल रियोपन होगा तो वहां पर कस्टं करना हमसे कि यहां पर कुछ मन में क्रियेट हो रहा है कि ने क्रियेट हूया कुछ मन में ड़ॉट्स आ रा हैं university से रहा है मेरे माइड में के इतना ही हम रणने देते हैं, असकोल जब स्टार्ट होगा, यहां कुछ छोड़ रहा है, पूछेंगे ज़रूर तुम लोग से, प्रिपेड होके रहना, ठेक? लेकिन जाने के बिले एक-एक कोईशन मेरे मन में आ रहा हम बेरे देते सर जो ड्राइंस है उसके लिए हम लोग यह एंट्री पास करते हैं दो एंट्री दोंट्री ड्रइंस अगिन्स प्रॉफित के लिए पेला एंट्री यह आ फर यह प्रोजिंग करते हैं अशाहिस से बताए न, इंट्रस्वानटरोईंस के लिए तुम मैं लोग सिंख्खking मैंन्स परां मैंन्स काकिटल एक कान दॉपट यंभ clicks शोजरव Lahar capital एक ओन टॉपट तो इंट्रेस्ट उन ड्राइंग्स यदि हम थोड़ा से इसका भी ड्राइंग्स निकाल देते हैं थोड़ा सा सुजल का तो 10,000 10 by 100 into 3 divided by 250 तो यहां परोजाएंगा 500, 250, 700 चली यह वोगया इंट्रेस्ट उन ड्राइंग्स के लिजन इंट्रेस्ट चलो अब ही एंट कर रहें तौम लोको, क्या तुम लोको मैं में कोई कोश्यारा है और तुम लोको के दिभां में कोई कोश्यारा है न्यों क्रेत हुरा है Sari 11 लू आप्पास करते थे लकार से इंट्रेट इंट्रेट करेंदे कटेट रहा हूं अर इक अर्च में डारीट करें ऑघबंत differentiation केड़् अन्ये टोड में किर लेक्ट इंट्रेट्न कड्या Heart नहीं थुडा समय 000zh reim नाज़या जा हो सकता है, नहीं लगा हो, हमको तो लगता है, अर इक और आपसे, सोचो, समझो, तब तक लिए हम लोग, आ सकरे लिए पल, गणाइट, बाइबाइब अगे, बाइब